नमस्कार आप सभी का सौगत है हमारे यूट्यूब चैनल टेट पास आल पर हलो हलो हानोस्ते हिया हानमस्ते कौन मैं पुशी नगर से वर्षा कोल बोल रही हूं बताए आप से कुछ अपना प्रावलम बताना चाहती हूं बताए सब्सक्राइब चैनल टेट 2020 में आपने पास कर लिया है आगे बताएए उसके पहले मेरा 17 में एक नंबर से रहा जया था मेरा 81 नंबर था मतलब बैट नहीं पाए पत्रावाले में फिर उसके बाद से एक याची साइद लोग बनवाया है और सब्सक्राइब नंबर था लेकिन यह क्लियर नहीं हो पाया तो उसमें तो नहीं हो पाया तर वह समझ में आ रहा है लेकिन मेरा अब तक क्या हुआ उसके बारे में हम बहुत सारे लोगों से चर्चा करते रहते हैं यूटूब पर डालते रहते हैं आपने कभी सुना होगा तो जैसे हम लोग इतिहास पढ़ते हैं तो इतिहस जो है हुआ सब लेकर अब तक पढ़ते हैं लेकिन अब आइसा तो नहीं है कि हम लोग सारे में चीजए hey करते हैं डेनिकृच विसको संचहिफ में पढ़ते हैं ऐसे ही पीछे क्या हुआ है ताकि आसान होजा समझना कर्केट कहिए टो जहें खृत हैं टूस्यृ में बात करते हैं कि हसे हैं तो क получится के दौरान एक अलग कहानी होती है लेकिन जब क्रिकेट स्थमाप्त हो चुका होता है तो लोग सॉर्ट में बात करोते हैं और एक फाइनल कहानी की बात कर रहे होते हैं कौन जीता कौन हारा कौन क्या किया तो ऐसे ही सन 2000 में सरसिक्षा वियान चला उसके तहत अटल जी की सरकार थी सिक्षामित्र योजना लेकर आए और यह योजना टेंपरीरी रखी गई थी पर्मानेंट नहीं था कुछ समय के लिए जब तक पर्मानेंट सिक्षक नहीं रखे जा रहे हैं तब तक यह योजना चलानी थी ठी सब्सक्राइब तो यह नियम बन गया तो मायवति जी और कैंधे सरकार ने प्लान किया कि जो है कि सऑ लिए के लिए जी ने द ढूचा मितरूं के लिए करने सफ़ाइर से कंधू तो पहला तो उन्होंने गलत जो है जानकारी दे करके उन्होंने अफूरुल लिया उसके बाद वो समय जन किए बीना टेट के बीना वो भी केंद से अफूरुल लिए जिसके कारल आगे जा करके आप लोगा के अलग दिखाने के अलग क्योंकि कोड मैटर उल्जा हुआ था बीजेपी उत्राखंड में जो है जो भी टेट पास सिक्षामित्र थे उनको जो है पर्मानेंट कर रही थे और जो टेट पास करते जा रहे थे धीरे-धीरे सबको कर रहे थे वही काम यूपी में भी करना था लेकिन यहां पर कोड का चहरी चल रहा था 2017 में जब यह आए तो कोड का जो आर्डर हुआ उससे बंदे हुए थे वह आर्डर इन्होंने पूरा किया तो अब तक जो है चार बार यूपी टेट हो गया नौ बार सीटेट हो गया और अब तक लबह लबह पच्छामित्र से ज काया तो शाड़े पांच लाग सिक्छामित्स जो भी क्वालिसासटेशन पूरा रखते हैं याने ट्रेनिंग कर चुके हैं और टेट पास कर चुके हैं उनको इसमें एक और बाATHAN तब भी सामने आई है कि हो सकता है जो टेट पास नहीं है उनको तो तो प्रैमरी में तो ले जाएगी लेगे पांच साल का समय भी दिया जाएगा ताकि वह जो है टेट पास करके चाहिका ध्यापक प्रैमरी में बन सकें प्याने के अन्य लोग जहां सूपर टेट और यह वह बन जाएं तो केंद सरकार भी अपने तरफ से कि करने जा रही है और राज़े सरकार तरफ से तरफ के चूटी घोत्रा करने जा रही है अभी मिटिंग हुआ है प्रसाव मेंसे क्या-क्याथ फाइनल लोगा अभी वह सामने आएगा तो आप टेट पास हैं सीटेट पास हैं तो बस लाप जो है panel में रहेंगी जब तक नहीं हुजा रिड़ी प्रक्रियार शुरू नहीं तक देर है चाहिए वह देर दर स्थ दिन का हो चाहिए एक महिने का हो चाहिए 2 महिने भत यह है तेर किन सरकात मैं डर giddy जो बेड़ वाला है तो कि आप जानते हैं कि गौवर्मेंट अपना काम करती है लेकिन जो विपक्षी पार्टी है सक्ता में नहीं है तो वह काम को टांग डाना चाहती है कि काम मत करने दो इनका काम रुखते रहें दूसरी तरफ जो है बीएड है पीटीसी है डीलेड है सिक् बीड़ ओला कुछ हो रहा है तो तो सब एक दुसरे का टांगग खीच रहे हैं यानिके सब दूसरे को आगे बढ़ने से रूख करें आक कोई नहीं बढ़ कारा है यह नहीं सोच रहे हैं कि चलो राश्ते में आगे जो खड़ा है अगर वह आगे बढ़ेगा तो जगहाली ह थोड़ा बहुत उल्जा सकते हैं लेकिन करना कवर्णमेंट को है जानते हैं यह सिख्षा मित्र के कुछ लोग है जो अपने आपको ज्यादा बिना मतलब का सब काम लोग करते हैं अब क्या कहा है इसे संगशन बना के अब कर दिये लोग आपके सिक्षा मित्र ही जो टेट पा इसे बात कर रहे हैं उनको जलन हो रहा है कि टेट वालों का क्यों होने जा रहा है कि सबका हो तो सबका हो तो इसी लिए तो यह सबस्तों को सबको देखना पड़ रहा है न तो खैर अभी वाला मैटर उल्जहा हुआ हूँ है उसको गोवर्नेंट 18-22 तारिक में हाल करने जा रहेगा भी और उसके बाद फिर गौवर्मेंट शुरू करेगी तो गौवर्मेंट के लिए भी डिलेट के लिए भी बिटीसी के लिए भी सिक्षामित्र के लिए होगा है तो रिजल्ट भी जारी हो जाएगा जल्द ही तो 18-22 के बीच में वैलिट हो जाएगा उसके बाद सीटेट का अंसर की जारी हो जाएगा तो यहां तो जितने भी सिक्षामित पास किये हों या यूपिटेट वो सब एक साथ समाजीत होंगे और उसी 2023 में ही होगा तो निशिंद रही है आपका पीछे जो नहीं हुआ उसको छोड़ दीजिए वो सारी चीज़ें वो कहानी खत्म हो गया अब आगे देखिए जो आगे आफसन है जो गवर्मेंट करने जारी है ठीक है हम लोग मतलब 20 में पास की है तो आप बताते हैं 11-14 तक थोड़ा सा मतलब देखिए जरे बहुत सारे लोग जुड़े होए हैं अब से बहुत सारी बात्ते होती हैं ध्यान दिया कि ये किस बात करने कही जारी है सMc कि हमे तक जो भी हाल में हुआ है यहां तक जो भी टेट सी टेट पास होगा वह सारे सिक्षा में प्रैमरी में साइक अध्याबक बनाया जाएंगे अब कोई सूपर्टेट नहीं देना है डारेक्ट होगा तो सुनके थोड़ा सा पाजितिव सी आती है वैसे साइसा को संब्सक्राइब अब करने थोड़ा साने नहीं हो पाया कोई पीछे क्या हो गया जोड़े मस्त रहिए खुस रहिए खुषाल रहिए थोड़ा सा इना और है तब सही हो जाएगा देखे जो इंसान खुश रहता है पॉजिटीव रहता है अच्छी सोच रखता है आगे बढ़ने की सोच रखता है उसका सब अच्छा होता है लेकिन अगर कोई नेगटिव सोचने लगता है उल्टी सीदी बाती दिवाम आने लगती हैं तो फिर वैसे ल लोग कोईनों कोई देख सुनती होंगी पढ़ती होंगी कि कोई सुसाइड कर लिया तो कुछ और हो गया तो नेगटिव सोचने वालों का कहीं न कहीं दिखें किसी का हार्ट अटेक हो जा रहा है तो बस एक चीज़ानी है कि नेगटिव हो करके कुछ हासिल नहीं होने वाला है नेगटिव लिखने वाले फालतू लोग फालतू बाते करते हैं सिर्फ पॉजिटिव सोचिए और पॉजिटिव रहिए एक चीज हमेशा करते रहिए प्रति दिन करते रहिए और वो है पढ़ाई हर किसी सम करते हैं कि पढ़ाई जारी रखिए तब तक जब तक लक्ष्य हासिल न हो जाया जाहे जितना समय मिल रहा हो आधा गंटा एक गंटा दूगंटा जितना आप समय निकाल सके लेकिन प्रति दिन पढ़ाई जारी रखिए प्रति दिन टाइम टेवल बना लिजे कि आधा गंटा या एक घंटा हम मैथ पढ़ेंगे मैथ ऐसा सब्जेक्ट है वो प्रति दिन पढ़ना ही पढ़ना है चाहिए वो किसी लेवल पर कोई त्यारी कर रहा हो तो मैथ तो हर हाल में पढ़िए ही प्रति दिन अगर कठिन लगता है तो नीचे की कख्छाओं से शुरू कीजे धीर धीर उपर बढ़िए कंप्टिशन वाली मैथ मत पढ़िएगा वो अगर नहीं आता है तो मैथ अगर सीखना है तो इस्कूल की किताबें लेगर क्या वो भी नीचे छोटी कख्छाओं की किताबें लेगर वहां से पढ़ना सवाल लगाना शुरू कीजे और इसके बाद अन्य सब्जेक्ट जो है उनको पढ़ना है समझना है और रटना भी है मैथ भी किताबों को पढ़ना भी है उसमें जो लिखा है वो समझना भी है और और फार्मूलिया वगरे जहां आएंगा उनको रटना भी और सवालों को अधिक सदिक लगाना भी है तो कुछ लोग कहते हैं कि रटना नहीं चाहिए लेकिन रटना भी एक हिस्सा है पढ़ाई का तो रटना तो पढ़ेगा कुछ नो कुछ तो मैत को प्रति दिन लगाते रहें बाकी अन्य विश्यों को आधा गंटा गंटा जैसे जितना समय दे सकती हैं प्रति दिन पढ़िए और सारी विश्य पढ़ते रहें एक विश्य फूकस मत कीजिए बेसिक नॉलेग कम सकम हाई स्कूल लेवल तक या कछार तक हर विश्य की होनी चाहिए है असल मेरे मेरे बिड़ाले में मैं आप तक आती हूं उसमें प्रति नबबे परसेंट लोगों का मैस कम जो रहता है खासरों महिला हों क्योंकि उतना जो है उस 파क्स करती नहीं तो मैस कम Zor इसली नहीं की बहुत आसान लिएर क्रफिन इसलिए लगता है कम जोर इसलिए वे हो क्योंकि लोगा यह की लोगों को समय नहीं देते हैं पढ़ते नहीं में चलती हैं उसको पढ़ेंगी ज्यादा अच्छा वो इंग्लीज में जरूर होती है लेकिन बहुत अच्छी किताबें होती है उन्हें बहुत आसान भासा में समझाया होता है थोड़ा इंग्लीज की दिक्कत हो सकती है अगर फिर भी हिंदी मीडियम के लेंगी तो अपने जांवाया सकते हैं सब्सक्राइब करसे होता है उपांच Court भी पढ़ए सवाल लगा जाई है पुरा और०्ली सुरू से अंत्यतर में केताब करया ठाहिए चार चार का उठाई है यह सवाल लगा जाए प्रैमरी में और जो तर्ट नहीं पास हैं उंगा प्री प्राइमरी में भी होगा और प्रैमरी में बहुत अच्छा लगा बहुत बीला हमको चलिए जानकारी ही सब कुछ तो नहीं रहेगी तरटरा के लोग नेगटिव न्यूज कि भिलाने वाले हैं उनसे बस दूर रही है अपने नेताओं से दूर रहे ये लोग जो है किशी का भला नहीं चाहते हैं बस अपना बहला चाहते हैं यह लोग हम तो सुरू से बहुत जादा दूरी बना कर रखते हैं तो भी तो आप इस शरी आप ने बहुत बहुत अच्छी जानकारी दी आपकी लिए बहुत भने वाली स्थी वेल्कम